सीएनजी का जो टैंक है वो देखने को मिलने वाला है। एक बार टैंक दिखा दो भाई। तो टैंक इसमें काफ़ी बड़ा सा आपको देखने को मिलेगा। अब so hey guys, welcome back to my YouTube channel Motors Guru और फिर नई नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है भाई। आज हम आ चुके हैं आप सभी के साथ एक ऐसी बाइक जो कि वर्ल्ड की फर्स्ट बाइक रहने वाली है सीएनजी में। सो भाई ये जो बाइक है ये है Bajaj की तरफ से आने वाली Bajaj की Freedom. सो भाई ये जो बाइक है ना बेसिकली सीएनजी में आ गई है भाई। 125 सीसी का आपको इसमें इंजन देखने को मिलने वाला है, सीएनजी प्लस पेट्रोल का कैपेबिलिटी मिलने वाली है, दोनों चीज़ें चल जाएंगी। और दोनों में कितना फ्यूल कैपेसिटी मिलने वाला है, क्या रेंज रहने वाला है, डिटेल वाइज हम बात करेंगे। प्लस जानेंगे इस गाड़ी में आखिरकार आपको फीचर्स क्या क्या मिलते हैं, प्राइसिंग क्या रहने वाला है, डिटेल वाइज हम बात करेंगे इस गाड़ी के बारे में। और कुछ और डाउट अगर आपको इसके अलावा वीडियो में आते हैं तो भाई आप कमेंट कर सकते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं और जानते हैं इस गाड़ी के बारे में डिटेल वाइज। सो भाई सबसे पहले हम बात करते हैं इसके फ्रंट की। तो भाई आ जाओ फ्रंट में। तो फ्रंट अगर मैं दिखाऊं तो फ्रंट से अगर आप देखोगे तो सबसे पहले बता दूं ये टॉप मॉडल आप सभी के लिए सामने लेके आया हूं मैं, ठीक है। इसके अलावा इसमें आपको दो मॉडल और दिखते हैं, एक तो बेस वाला, एक बेस से नीचे, ठीक है। तो ये जो मॉडल है इसमें आपको प्रॉपर एलईडी हेडलैम्प सेटअप देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, उसके अलावा इसमें कोई और ऑप्शन नहीं है जहां से हम इसकी एलईडी को ऑन कर पाएँ। सिर्फ और सिर्फ एक बीमर है, लो बीम हाई बीम का ऑप्शन है ये वाला, ठीक है। ये डिपर है बेसिकली, ये मिल जाता है। इसके अलावा गाड़ी का अगर आपको हेडलाइट देखनी है तो गाड़ी को हमें ऑन करना पड़ेगा, ठीक है। ऑन कैसे करेंगे, न्यूट्रल में अगर होगी गाड़ी तो ऑन होगी भाई, ये ये देखिए ऑन हो गई है, ठीक है। तो अब आपको दिख रहा है इसका लो बीम हाई बीम दोनों दिख जाएगा, ये देखिए, ठीक है। तो यहाँ पे अब आपको दिख रहा है प्रॉपर इसका एलईडी सेटअप है, ये अब आपको दिख रहा है। अगर हम बात करें इसके लुक्स की तो लुक्स में भाई ये काफ़ी अच्छी लग रही है। और अगर सडनली अगर आप देखोगे ना तो सिटी हंड्रेड जो इनकी है, थोड़ा थोड़ा वहाँ पे मेरे को लगा डाउट सा हो गया था कि यार कौन सी वाली बाइक है। बट जो डिफ्रेंशिएट आपको देखने को मिलेगा वो इसका सबसे पहले हेडलाइट का देखने को मिलेगा। उसके अलावा जो इतनी लंबी सीट इन्होंने दे रखी है भाई, इसमें आपको डिफरेंस देखने को मिलने वाला है। तो सबसे पहले मैं आपको बाकी चीज़ें बताने से पहले इस गाड़ी का राज दिखाता हूँ भाई कि आखिरकार ये जो सीएनजी वाली बाइक है, ये सबसे पहले मैं बताऊंगा स्टार्ट कैसे होती है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन दिए हुए हैं, ठीक है। तो एक है सीएनजी वाला ऊपर वाला और नीचे वाला फ्यूल वाला। अब नॉर्मली लोगों का क्या रहता है कि अगर कोई भी कार चलाता है, इससे पहले तो कार में ही था, बाइक में तो this is first time for all over world की अगर हम बात करें तो पहली बार है। तो फर्स्ट टाइम अगर हम बात करें गाड़ी को स्टार्ट कैसे करना है भाई, गाड़ी स्टार्ट करने के लिए पेट्रोल हो चाहे अपना सीएनजी हो, दोनों में स्टार्ट हो जाएगी। ये नहीं है कि आपकी बाइक पेट्रोल पे ही होनी चाहिए, ये नहीं है कि आपकी बाइक सीएनजी पे ही होनी चाहिए, जहां मर्जी जैसे मर्जी हो स्टार्ट हो जाएगी। अब मैं आपको इसलिए स्पेशली इसको मैं सीएनजी में स्टार्ट करके दिखा रहा हूँ। तो भाई देख लो, स्विच यहाँ पे है, ये कन्वर्टर है मतलब कि चेंज करने के लिए, तो स्विच स्विच यहाँ पे दिया हुआ है, सीएनजी में कर दिया, यहाँ पे लाइट सीएनजी पे आ गई। अब हम कर रहे हैं गाड़ी को स्टार्ट, तो ये हो गई भाई स्टार्ट, तो गाड़ी स्टार्ट है अब, ठीक है। अब अगर मैं बात करूँ ये सीएनजी को फिल करने के लिए हमें कैसे उसका यूज़ करना है, तो भाई ये देख लो सबसे पहले इसकी की, ठीक है। तो Bajaj की तरफ से स्लीक किसी नॉर्मल की आने वाली है, वेव्ड की वगैरह नहीं आती है, क्योंकि इस सेगमेंट के इस प्राइस रेंज के अंदर आपको वेव्ड की नहीं मिलती है ज़्यादातर। अब अगर हम इसका फ्यूल टैंक ओपन करें तो यहाँ से ये फ्यूल टैंक ओपन हो जाता है, कैप ओपन हो जाती है। यहाँ पे हल्का सा इसको लेफ्ट की तरफ आप मूव करोगे और ऊपर को खींचोगे तो यहाँ पे आपका भाई आ गया ये इसका सीएनजी का जो क्लिप होता है, बेसिकली यहाँ से फिल इसमें फिल हो जाता है, रिफिल कर सकते हो। और दो लीटर इसमें बेसिकली आपको देखने को मिलेगा, दो किलो सॉरी होता है। अब दो किलो में लगभग लगभग दो सौ किलोमीटर चल जाती है भाई, यानी कि पर सी एन जी के जी की बात करूँ तो एक सौ किलोमीटर चल जाती है, ठीक है। उसके अलावा इसमें एक दिया हुआ है दो लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी कि भाई गलती से अगर सीएनजी खत्म हो जाए तो फ्यूल पे भी आप चला पाओ, तो फ्यूल का भी ऑप्शन दिया हुआ है। और इसका जो साइज़ है वो दो लीटर का ही है एग्जैक्ट। इसका जो रेंज रहता है वो जो एवरेज है वो है लगभग साठ किलोमीटर पर आर पर लीटर के हिसाब से है और टोटल लगभग 120 किलोमीटर चल जाती है। तो टोटल कंपनी कहती है कि लगभग अप्रॉक्सीमेटली ये एक सौ, तीन सौ तीस किलोमीटर के अप्रॉक्सीमेटली कहती है कि 330 किलोमीटर चल। जी इतनी बड़ी सीट है भाई, सीएनजी है कहाँ, तो सीएनजी भी दिखाता हूँ। जो ये की है बेसिकली यहाँ से लेफ्ट साइड में यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, तो यहाँ से ये ओपन हो जाती है, ठीक है। इसको हल्का सा मूव करेंगे तो ये सीट हो जाएगी ओपन। और जो ये सीट है ना भाई काफ़ी लेंदी है और काफ़ी कुशनी है। तो मतलब अगर आप फैमिली के साथ जा रहे हैं, कभी लंबी राइड पे जा रहे हैं, आपका रोज़ाना जो किलोमीटर का जो चलाने का एरिया है लगभग आप 100 किलोमीटर 200 किलोमीटर चलाते हो पर डे, तो आपके लिए काफ़ी कंफर्टेबल रहने वाली है। उसके साथ साथ यहाँ पे देखो भाई इतना बड़ा इसमें आपको मिलने वाला है सीएनजी का जो टैंक है वो देखने को मिलने वाला है। एक बार टैंक दिखा दो भाई। तो टैंक इसमें काफ़ी बड़ा सा आपको देखने को मिलेगा। अब बहुत लोग देखेंगे कि इतना बड़ा टैंक है, इसमें दो ही लीटर आ रहा है क्या, मतलब दो ही किलो सीएनजी आ रही है भाई। भाई जब किलो की बात करते हैं ना तो किलो में थोड़ा सा आपको वेट का फ़र्क पड़ जाता है इसमें सीएनजी का, अगर आप स्पेशली अगर आप बात करें तो, ठीक है। अब सो भाई जो इसकी सीट हाइट है वो 825 mm की है और मेरी जो हाइट है वो लगभग आठ, पाँच फुट दस इंच है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से मुझे तो कंफर्टेबल फील हो रही है, लेकिन आप लोगों को कैसी लग रही है एक बारी भाई राइट साइड से दिखाओ और कैसी किस कंफर्ट में लग रहा है। मुझे तो कंफर्टेबल लग रही है, सीट काफ़ी कुशनी लग रही है और काफ़ी अच्छा लग रहा है, मतलब सीट का जो कंफर्ट है वो काफ़ी अच्छा है। और बेसिकली पहले क्या होता है ना, जब हम यार मिडिल क्लास लोग क्या होते हैं कि जब गाड़ी लेके जाते हैं बच्चे साथ में ऑब्वियसली बात है होते ही होते हैं। पहले क्या होता था, हम बच्चों को टैंकी के पास बैठा देते थे, टैंक में बैठा देते थे, ठीक है। थोड़ा क्या होता है कि जब गड्ढे में जाते हैं तो बच्चों के लगने के चांस होते हैं, ठीक है, तो नीचे ना लगे, कोई दिक्कत परेशानी ना हो बच्चों को, ठीक है। तो उस लिए अब क्या है कि यहाँ पे इजीली आपका बच्चा आराम से बैठ जाएगा। भाई देखो इतना बढ़िया यहाँ पे ऑप्शन दे दिया कि बच्चे आराम से बैठ सकते हैं, ठीक है। अगर आप कहीं लंबे रूट पर भी जा रहे हो तब भी, चाहे आप नॉर्मल चल रहे हो तब भी। बाकी अगर मैं अपने आप की बात करूँ तो जो पोस्चर है जो काफ़ी अच्छा है, लंबे रूट के हिसाब से काफ़ी अच्छा पोस्चर है, आराम से आप बैठ पाओगे, कंफर्टेबल है। और पीछे तो इतनी ज़्यादा सीट है कि भाई चार बंदे ही बैठ पाएंगे, लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ क्योंकि जो रूल है उस हिसाब से दो ही लोग इसमें बैठ सकते हैं। तो दो लोग भाई आराम से बैठना, इजीली जाओ, ड्राइव करो। बाकी पीछे काफ़ी बढ़िया ग्रैब हैंडल आपको देखने को मिल जाता है, इसमें प्रॉपर सिंगल ग्रैब हैंडल है। उसके साथ साथ जो इसमें साइड्स में है काफ़ी स्ट्रॉन्ग से कैरियर से टाइप के दिए हुए हैं। यहाँ से क्या है कि आपको कोई सामान वगैरह लोड करना है तो भी आप सामान लोड कर सकते हो। अगर आप सामान लोड नहीं कर रहे हो या किसी लॉन्ग रूट पे जा रहे हो, अपने बैग वगैरह प्रॉपर फिटिंग करा के आप जा सकते हो, तो ये काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। बाकी उसके अलावा अगर मैं बात करूँ इसमें टायर साइज़ की, तो भाई फ्रंट में आपको सत्रह इंच का मिलने वाला है, रियर में सोलह इंच का मिलने वाला है। साइज़ की अगर मैं बात करूँ तो भाई साइज़ में इसमें जो मिलने वाला है वो मिलने वाला है अस्सी बाई अस्सी का, सॉरी नाइन्टी बाई एटी का, ठीक है, फ्रंट वाला नाइन्टी बाई एटी का सत्रह का मिलने वाला है। और वहीं पे अगर हम बात करें रियर की, तो रियर में आपको मिलने वाला है एक सौ बीस बाई सत्तर, सोलह का आपको साइज़ देखने को मिलने वाला है। तो सोलह का पीछे वाला है और सोलह का डोला है, ठीक है, और सत्रह का आगे वाला आपको देखने को मिलने वाला है, ठीक है। पीछे ड्रम ब्रेक है, फ्रंट में डिस्क है। डिस्क का साइज एग्जैक्ट नहीं पता, लेकिन अप्रॉक्सीमेटली जो देखने में लग रहा है वो लगभग ऐसा लग रहा है कि दो सौ तीस, दो सौ चालीस एम एम की अप्रॉक्सीमेटली इसकी जो डिस्क है उसका साइज लग रहा है। बाकी उसके अलावा अगर मैं बात करूँ इसके डिजिटल मीटर की, तो भाई ये टॉप मॉडल है तो डिजिटल मीटर इसमें आपको देखने को मिलने वाला है। तो मैं एक तो निकाल लेते हैं इसे की, तो डिजिटल मीटर दिखा देता हूँ। ये है इसका डिजिटल मीटर, जहाँ पे आपको बेसिक सारे फीचर मिल जाते हैं। एक जो माइनस पॉइंट मुझे लगा वो क्या है कि भाई इसमें आपको फ्यूल का पता नहीं चलेगा कि आपके उसमें फ्यूल कितना है। अभी मैंने सीएनजी में कर रखी है, इसको कन्वर्ट कर दिया मैंने, स्टार्ट करके भी देख, देख लेते हैं एक बारी। देखो इसके बावजूद यहाँ पे कोई इंडिकेशन नहीं है कि भाई इसमें फ्यूल कितना है, सिर्फ एक मीटर दिया हुआ है यहाँ पे जो कि लाइट कर ब्लिंक कर रहा है। सो भाई जो देसी स्टाइल है ना, इस बार ऐसा होने वाला है कि जैसे हम क्या होता था पहले बुलेट में चेक करते थे कितना फ्यूल है भाई, तो इसमें भी ऐसे रहने वाला है, इसमें आपको पता नहीं चलेगा कि फ्यूल कितना है, तो भाई थोड़ा बहुत हिला डुला के चेक करना पड़ेगा। और हमेशा सेफ्टी के लिए आप फुल करा के रखना, क्योंकि दो ही लीटर है भाई, दो लीटर दो सौ रुपये में डल जाता है, ठीक है। उसके अलावा इसमें आपको सारे के सारे जो इंडिकेटर्स हैं, जो आ, अगर हम बात करें लाइट्स की, सारी आपको ऊपर देखने को मिलती हैं। हैजार्ड लाइट वगैरह, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देखने को मिल जाता है। हैजार्ड लाइट का इसमें कोई फीचर नहीं है, नॉर्मल आपको जिससे कि अगर आप देखोगे, इसको ऑन कर देता हूँ मैं, तो जितने भी वार्निंग इंडिकेटर्स हैं वो सारे आपको ऊपर देखने को मिल जाते हैं। उसके अलावा आपको यहाँ पे ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वगैरह देखने को मिल जाती है। साइड स्टैंड लगा हुआ है तो साइड स्टैंड दिखा रहा है अभी यहाँ पे साइड स्टैंड लगा हुआ करके, और एक नॉर्मल स्पीड का फीचर देखने को मिलेगा। पावर की मैं बात करूँ तो इस गाड़ी में जो आपको पावर देखने को मिलने वाली है 9.5 आपको B S P, P S power देखने को मिलने वाली है at the rate of eight thousand R P M. Torque की अगर मैं बात करूँ तो 9.7 एन एम का आपको टॉर्क देखने को मिल जाता है at the rate of five thousand R P M, ठीक है। सो जो पावर वगैरह है 125 सीसी के इंजन के हिसाब से काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाती है। आपको इसमें काफ़ी बढ़िया स्ट्रॉन्ग लेग गार्ड देखने को मिल जाता है, किक स्टार्ट देखने को मिल जाती है। इसके जो फुट पैक्स हैं ये काफ़ी चौड़े, काफ़ी बढ़िया, जैसे किसी प्रीमियम क्लास बाइक्स में आपको देखने को मिलते हैं, ऑफ रोडिंग वाले बाइक्स में देखने को मिलता है, वैसे कुछ इसमें आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो जो क्वालिटी है दैट इज़ टू गुड. उसके अलावा अगर मैं आपको एग्जॉस्ट का साउंड सुनाऊँ तो एग्जॉस्ट साउंड सुनाता हूँ एक बारी मैं आपको। तो भाई ये स्टार्ट कर दी मैंने, काफ़ी स्मूथ सा साउंड आपको इसमें देखने को मिलने वाला है। और गाड़ी मैंने जैसे बताया आपको, चाहे वो सीएनजी हो चाहे पेट्रोल हो, दोनों में सेम साउंड कर रहा है, सेम आपको एग्जॉस्ट नोट देखने को मिलने वाला है, तो उसमें कोई डिफरेंस मेरे को नहीं लगा है। बाकी आप लोग अगर फील हो रहा तो मैं बताना। एक चीज़ और जो थोड़ा हल्का फुल्का मुझे नेगेटिव लगा, जब भी आप इसको सीएनजी में स्टार्ट करते हो ना, तो यहाँ पे हल्का कट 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 करके आवाज़ आ रहा है, वो मुझे ऐसा फील हो रहा है। बाकी अगर आप साइड से देखोगे तो काफ़ी बल्कि से फील हो रही है भाई। और जो ये है ये सारा फाइबर आपको देखने को मिलता है, और ज़्यादातर आपको स्पोर्ट्स बाइक में फाइबर देखने को मिलता है, तो कुछ ऐसे डरने वाली बात नहीं है। बाकी चीज़ें इसमें आपको अच्छी क्वालिटी की देखने को मिलती है, मतलब फाइबर है लेकिन अच्छी क्वालिटी का है, तो आपको सेफ्टी अच्छी देखने को मिलेगी। बाकी इसके अलावा एक बार भाई राइट राइट साइड आ जाओ, दिखाता हूँ थोड़ा सा और। तो यहाँ पे क्या है कि जैसे कि नॉर्मल भाई, जैसे कि मैंने बताया कि ये डेली कम्युनिटी के लिए बहुत बढ़िया रहने वाली है, फैमिली के हिसाब से बनाई गई है। तो यहाँ पे आपको साड़ी गार्ड देखने को मिल जाएगा, नीचे टायर हगर देखने को मिल जाएगा काफ़ी बढ़िया सा, और दोनों साइड से क्लिप्ड है, तो जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे भी छोटा सा एक चैन के पास भी आपका गार्ड दिया हुआ है, जिससे कि साड़ी वगैरह अटके ना भाई, पल्लू वगैरह कुछ अटके ना यहाँ पे, तो दिक्कत परेशानी नहीं आएगी, कंफर्टेबल रहने वाला है। पीछे वाली एलईडी लाइट दिखा देता हूँ एक बारी मैं आपको, टेल लैम्प भी इसकी आपको एलईडी में देखने को मिलती है। देखो अगर स्टार्ट करूँगा तो कैसा दिखेगा देख लो। तो अभी नॉर्मली अगर आप देखो तो इस टाइप का दिखेगा, और अगर ब्रेक प्रेस करूँगा तो ये देखो। बाकी जो इसके इंडिकेटर्स वगैरह हैं ये आपको हेलोजन में देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है, ये सारे के सारे हेलोजन में देखने को मिलेंगे, इसमें कोई इंडिकेटर्स में आपको एलईडी देखने को नहीं मिलेगा। ठीक, देखोगे यहाँ पे कोई भी ऐसा पार्ट नहीं है जहाँ पे आपको बहुत सारे फीचर देखने को मिले। अब ये वाला जो पोर्शन है नॉर्मली क्या होता है, हम जब राइट साइड में इंजन को स्टार्ट करते हैं तो किल स्विच हमें लगता है कि यार किल स्विच होना चाहिए, तो यहाँ पे किल स्विच का ऑप्शन कुछ भी नहीं दिया हुआ। मिरर्स की मैं बात करूँ तो आपको मैट में मिरर्स देखने को मिलते हैं, छोटे से स्लीक से आपको मिरर देखने को मिलने वाले हैं। उसके अलावा यहाँ पे एक कॉल पिक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, एक छोटा सा जो इसमें आपको देखने को मिलेगा, देखो स्विच, तो ये कॉल स्विच का ऑप्शन है, कॉल यहाँ से आप उठा सकते हो, तो एक ऑप्शन दे दिया। बाकी लो बीम हाई बीम का ऑप्शन दे दिया, इंडिकेटर्स दे दिया, हॉर्न सुन लो एक बारी। तो ये कुछ इसका ऐसा हॉर्न है। सो भाई जैसा कि मैंने आपको बताया कि भाई सीएनजी वाली है, तो समटाइम क्या होता है हमारा सीएनजी में यहाँ पे तो नॉर्मली डिजिटली देखने को मिल जाता है कि कितना आपको बार्स देखने को मिल रहे हैं। अब समटाइम क्या होता है कि अगर आपको पता ना चले कि भाई बार है तो बट कितना है एग्जैक्ट में, प्रेशर कितना है और कितना परसेंट है, तो यहाँ पे आपको एक मीटर सा दिया हुआ है इसका, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि भाई एग्जैक्ट में कितना फ्यूल एक्चुअल में रह गया है, मतलब सीएनजी कितनी रह गई है, तो वो चीज़ भी आपको देखने को मिल जाएगी। भाई अब एक बात करते हैं कि इसमें सस्पेंशन इसका कैसा है। तो भाई सस्पेंशन की बात करूँ तो फ्रंट में आपको मिलने वाला है काफ़ी बढ़िया आपको टेलीस्कोपिक शॉकर देखने को मिलने वाला है। फ्रंट गार्ड मड गार्ड की बात करूँ तो ये भी आपको डुअल टोन में देखने को मिलेगा और अच्छी क्वालिटी में देखने को मिलने वाला है। सस्पेंशन जो है यहाँ पे काफ़ी बढ़िया Freedom लिखा हुआ है। उसके अलावा भाई अब हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो देखो, तो भाई लो अनबॉक्सिंग अनबॉक्सिंग भी कर दिया आप सभी लोगों के लिए। बाकी जो इसमें रियर सस्पेंशन है वो दिखाता हूँ एक बार आपको मैं। तो भाई पीछे वाला जो है ये मोनोशॉक ऑब्जर्वर देखने को मिल जाता है आपको रेड कलर का। तो सस्पेंशन इसमें आपको अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा, एक अच्छी क्वालिटी का देखने को मिल जाएगा। बाकी अगर भाई मैं बात करूँ इसमें गियर स्पीड की, मतलब कि आप कितने गियर बॉक्स कितना मिल रहा है, कैसा मिल रहा है, तो भाई बस आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिलने वाला है, तो नॉर्मल सेटअप रहने वाला है, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूँ तो लगभग 170 mm की इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलने वाली है। तो अच्छा खासा अगर आपको कहीं ऑफ रोडिंग में भी जाना है तो उस एरिया में भी आप लेके जा पाओगे। मेन स्टैंड साइड स्टैंड दोनों देखने को मिल जाता है। साइड स्टैंड लगाते ही भाई इंजन कट ऑफ हो जाता है, तो वो फीचर आपको इसमें बेसिकली देखने को मिलने वाला है। बाकी भाई अगर आप नीचे देखोगे तो यहाँ पे आपको इंजन प्रोटेक्शन गार्ड भी देखने को मिल जाता है, जो कि मेटल टाइप का आपको लुक दे देता है।
मेटल में ही है बेसिकली, लुक क्या देता है, मेटल में ही है ये पोस्चर, और ये फाइबर में है। तो एक अच्छी क्वालिटी का आपको इंजन गार्ड प्रोडक्शन भी देखने को मिल जाता है नीचे। उसके अलावा फाइनली बात करते हैं भाई ये गाड़ी मिलेगी कितने की। तो भाई ये जो गाड़ी है ये आपको मिलने वाली है एक लाख तीस हज़ार रुपये ऑन रोड प्राइस के अंदर, दिल्ली नंबर की बात करें तो। और अगर इसका जो आप बेस मॉडल देखोगे तो बेस मॉडल आपको देखने को मिलने वाला है लगभग एक लाख ग्यारह हज़ार, एक लाख तेरह हज़ार के अप्रॉक्सीमेटली। उसके अलावा जो इसका मिड वाला मॉडल है वो एक पच्चीस के अप्रॉक्सीमेटली ऑन रोड प्राइस के अंदर देखने को मिल जाएगा। मिड मिड में और टॉप में क्या क्या डिफरेंस है इसकी वीडियो भी जल्दी आपको मेरे इस चैनल पर देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा राइड वीडियो भी आपको देखने को मिलेगी कि भाई एक्चुअल में इसकी जो माइलेज है वो कितनी देखने को मिल जाती है, राइडिंग में कैसा है, लॉन्ग राइड पर अगर लेके जाएँ थोड़ा चलाएँ तो कैसा मिलेगा, वो भी आपको मैं डिटेल वाइज इसकी वीडियो ला दूंगा। अगर आपकी इस वीडियो पे प्यार आया तो ठीक है, तभी वो अगली वीडियो आएगी भाई। अगर इस वीडियो में प्यार नहीं आया तो भाई अगली वीडियो इसकी तो नहीं लेके आऊँगा स्पेशली, ठीक है। बाकी आ, क्या बोलते हैं, कंपैरिजन जरूर दूंगा मैं आपको कि इसमें और जो बेसिक इससे नीचे वाला मॉडल है उसमें क्या डिफरेंस है। बेसिक मॉडल अभी शोरूम्स में नहीं आया हुआ है। बाकी आई होप डिटेल वाइज मैंने कोशिश करी है सब कुछ बताने की। अगर आ, कुछ रह गया हो तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। फिर मिलते हैं ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।